आज हम असाध्य वीना जो की एक लंबी और प्रसिद कविता है अग्येजी के लिखी हुई कविता है इसका सरलार्थ समझेंगे और यहाँ इसे मैं अल्पनावर्मा प्रसुत कर रही हूँ प्रयोग वाद और नई कविता के प्रवर्तक माने जाते हैं अग्येजी और उन्होंने सभी विधाओं में लिखा है यह कविता उनकी आध्यात्मिक कला दृष्ट्री की चरम सिद्धिकी कविता मानी जाती है यह एक लंबी कविता है और एक रहसेवादी कविता कही गई है को मिलता है और स्रिस्ट्री की हरकतों को इस कविता में बहुत गहनता से देखा गया है कविता के मूल प्रतिपाते को एक संपून प्रति के माध्यम से वियंजित करने का प्रयास भी किया गया है इस कविता में कुल 316 पंक्तिया हैं इसमें पहले तो राजा स्वागत करते हैं प्रयामवत केश कंबली का और उसके बाद वीना का इतिहास बताया जाता है कि कैसे बनी फिर उसके बाद वीना की असाध्यता की बाते होती है और राजा कहता है कि कोई सचा स्वर सिध ही इसको सिध कर सकता है और उसी क्या पेक्षा है हमें और उसकी बाद केश कंबली वीना साधने का प्रयास करता है उसकी पूरी प्रक्रिया है कविता की लगभग 200 पंक्तियों के बाद वीना वादन और उसकी प्रभाव के बारे में कभी बताते हैं और फिर राजा रानी प्रियमवद से प्रसन्न होते हैं उसकी प्रशनशा करते हैं प्रियमवद उत्तर देता है उनकी बातों का और वहाँ से चला जाता है और इस तरह से कविता का समापन हो जाता है और यह कविता अग्य जी के काव्य संग्रह आंगन के पारद्वार से ली गई है और आंगन के पारद्वार 1961 में छपी थी यह उनका आठवा काव्य संग्रह था और इस कविता की लोग प्रियता का कारण इसका रहस्यवाद माना जाता है और यह किस कथा पर आधारित है तो यह एक चीनी लोग कथा पर आधारित है और यह चीनी लोग कथा एक जापानी किताब में छपी है तो इसे चीनी जापानी भी खह सकते हो और जो जापानी किताब है उतका नाम है The Book of Tea और ओका कुरा का कुजो की किताब है ये और तोक्यो से प्रकाशित हुई थी तोक्यो जापान से प्रकाशित हुई थी 1906 में और जो उसका second edition निकला था वो 1957 में निकला था और उस second edition के page number 75 पर यह कहानी यह चीनी लोकता दी गई है जिसका शीशक है The Taming of Harp और उसी कहानी से प्रेरित होकर इस कविता को माना जाता है तो जो चीनी लोकता उस जापानी किताब में है उसमें क्या सामयता है उसमें कई सामयता है जो असादे विणा कविता में है तो उस कहानी में एक कीरी नाम का पेड़ है इस कविता में कीरी नामक पेड़ है और उसमें बीन वादकों का राजकोर पाई वो बजाता है यहां सादक प्रियमबत बजाता है तो हम कह सकते हैं कि चीनी जापानी कथा अगर आप चीनी कथा से खुश नहीं है कि चीनी कथा से प्रेरित है तो हम इसे चीनी जापानी कथा कह सकते हैं लेकिन यह चीनी लोग कता है क्योंकि इस कहानी में टेमिंग ओफ हार्प में चीनी राजा यह इस पस्ट रूप से लिखा हुआ है कि एक चीनी राजा है जिसके हां यह हार्प है तो जिसे हमने यहां वीना कर दिया है कविता में और बौत धरम के एक संप्रदाय जेन यह जेन जो धियान संप्रदाय की कहानी है उसे यह कहानी ली गए है दे टेमिंग ओफ दा हार्प और टेमिंग ओफ दा हार्प से प्रेरित होकर अगैज verwina कविता लेखिये तो इसमें हम जो मूल तत्व है इसका वह यह है कि सत्य ग्यान वस्तुते आत्म ग्यान होता है और इस ग्यान को आप बाहरी आडमबोरों से या किसी किताब से प्राप्त नहीं कर सकते किरीटी तरू परमसत्य का प्रतीक है जिससे वीणा बनाई गई है और उसका संगीत उस सत्य की अभीव्यक्ति है बहुत से जानेमाने कलावन संगीतकार इस वीणा को बजाने में सफल नहीं होते क्योंकि उन में परम सत्ता के प्रती समर्पन नहीं है और उनके अंदर अभिमान भरा हुआ है अंकार भरा हुआ है और जहां एहम होता है वहां इश्वर कैसे वास करेगा तो प्रियंपत कलावंत नहीं है परन्तु साधक है वे साक्षी है उस सत्ते का जो अनकहा है और वानी उस तक नहीं पहुंच सकती इस सत्ते को सिर्फ मैसूस किया जा सकता है अनुभव किया जा सकता है यह अनभूती का विशय है और इस अनभूती को प्राप्ट करने के लिए व्यक्ति को अपने भीतर से सबसे पहले अंकार को खतम करना होता है तो जैसा कि आप स्क्रीन पर कविता देख पा रहे हैं कविता की शिरुवात होती है राजा की द्वारा प्रियमवत के स्वागत से प्रियमवत जिसे केश कमली भी कहा गया है कि लंबी-लंबे उसके केश है और वह गुफा की घर में रहता है एक साधक है और उसके आने से राजा की प्रतिक्षा मानो पूरी हो गई है जीवन की साध क्या है इस असाध्य वीना को साधना तो जीवन की साध पूरी होने का उसे भरोसा मन में होता है उसके संकेत पर आगे आप देखें लगु संकेत समझ राजा का तो राजा के जो गण हैं वे राजा का संकेत समझ कर असाधिय वीना को साधक के सामने रखकर हट जाते हैं और सभी बहुत उत्सुक हैं अगली फंक्तियों में कभी कह रहे हैं कि राजा प्रियमवत को बता रहे हैं कि ये वीना कहां से आए किसने बनाई तुभी कहते हैं कि ये विणा उत्राखंड के वन प्रदेश से आई जहां घने बनों में तपस्वी तपस्या करते हैं हमें इसका पूरा इतिहास नहीं पता परन्तु वज्र कीर्थी नामक एक साधक ने मंत्रों से से पवित्र किया है और जिस बहुत ही पुराने पेड कीरीटी तरू से इसे गड़ा है उसकी व्यापक था उसका विराट रूप कुछ इस प्रकार का था कि वह इतना उचा था कि बादलों से भी उचा था बादल उसके कंदे पर सोया करते थे अर्था बादलों से भी उचा था और उसकी कोटर में भलू रहा करते थे एक सामाने पेड की कोटर में तो पक्षी रहते हैं लेकिन वह तो इतना विशाल था और कहरी उसकी खाल से कुजाने आते थे और उसकी जड़ पाताल लोग तक वासु की नाग है उस पर फंटिका कर सोया करता था हातिम की सूडों जैसे उसकी डाले थी तो ऐसे अदुबुत व्रिक्ष से वज्रकीर्ती ने इसको बनाया था और यह है उसके जीवन का सार है राजा कहते हैं कि इसको बनाने में उसका पूरा जीवन लग गया उसकी हट ना थी और वीना पूरी हुई लेकिन इसके बनते ही उसका जीवन भे समाप्त हो गया वह इसको बजा नहीं पाया इसको साध नहीं पाया अगली पुंक्तियों में राजा यह विश्वास अपना प्रकट कर रहा है कि वज्रकीर्ती का तप व्यर्थ नहीं जाएगा सच्चा स्वर्शिद जब इस वीना को अपनी गोद में लेगा तब यह वीना अवश्चे बजेगी अठार वज्रकीर्ती जैसा एक समर्पित साधक जब इस वीना को हाथ लगाएगा तब यह वीना सद पाएगी तो ऐसा सच्चा स्वरसिद जो तप में समर्पिद हो एकागरता में अनन्या हो वह ही इसको साध सकेगा तो यहां अब आगी की पंक्ति में राजा कह रहे हैं कि तात प्रियमवद लो तुमारे सामने यह वजरकीर्ति की विणा रखी है मैं रानी और सभा सभी बहुत उत्सुख हैं और सभी प्रतिक्षा कर रहे हैं कि कब इसके स्वर गूंजें अब इसकी बाद केश कंबली जोफा गेहे ने खोला कंबल धर्ती पर चुपचा बिछाया केश कंबली ने अपना कंबल खोलकर धर्ती पर बिचाया और उस पर बीना रखती पलकी मोंदली प्राण खींचा और प्रणाम किया प्राण खींचना प्राण को साधना और पलकी मोंदना याने अपने भीतर ध्यान लगाना तो ध्यान लगाकर उसने उस बीना को प्रणाम कि और इस तरह की वीणा जिसके बारे में इतना कुछ कहा सुना गया कि यह असाध्य है और कठिन है तो कहीं न कहीं उसे संदे है संकोच है कि यह कठिन कारे वह कर पाएगा उसकी साधना शक्ति इस कठिन कारे को पूरा करने में सफल होगी या नहीं उसकी शक्ती पूरी पड़े गी या नहीं तो अलस्पश चुवन से चुना यह संकोच की भावना को भी व्यक्त करता है क्योंकि उसके आगे की पंक्तियां इस अर्थ का इस भाव का समर्थन करती है क्योंकि वे कह रहा है धीरे से कहता है राजन पर मैं तो कलावन्त हूँ नहीं शिष्य साधक हूँ जीवन के अनकहे सुत्यका साक्षी तो यह राजा से निवेद कर रहा है कि मैं आपका आदेश नहीं टाल सका अता है मैंने उसे बजाने के लिया लेकिन अब स्वर साधना के लिए ले तो लिया है कि मैं अपनी असमर्थता के बारे मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मैं कोई प्रवीन कलाकार यानि निपुन वादक नहीं हूँ मैं कोई गुरू नहीं हूँ केवल शिष्य हूँ मैं सिद्धी मार्ग का पतिक हूँ यानि साधक हूँ मैं कोई सिध नहीं हूँ, मैं सत्य की खोज में हूँ, उस रास्ते पर चल रहा हूँ, लेकिन अभी तक मैंने उस सत्य को पाया नहीं है, फिर आगे भी कह रहा है कि वजरकीर्ती प्राचीन किरीटितरू, अभी मंत्रित वीना, आपने वजरकीर्ती साधक के विशे में बताया व्रिक्ष के बारे में बताया, उसकी व्यापकता के बारे में बताया, उसकी विराटता के बारे में बताया, और वीना, जिसे मंत्रों से पवित्र किया गया है, उसकी विशे में बताया, इन सब के ध्यान मात्र से, स्मरन मात्र से ही मैं भाविभोर हो रहा हूँ, और आगे इस बारे में मुझे खुद ही संदे है ऐसा वैं कहना चाह रहा है और कुछ ना कर पाने की उसकी मनुद दशा है अब अवस परशे चुवन से चुवे तार में विरोधवा सालंकार है और यहां आगे की पंक्तियां देखते हैं उसकी बार चुप हो गया प्रेमत प्रेमत चुप हो जाता है सभा भी मौन रहती है यह सभी चुप हैं वाद्य उठा सादक ने गोद में रख लिया वादे को उठा कि उसने अपने गोद में रख लिया फिर धीरे से उस पर जुका तारों पर मस्तक तेख दिया उसकी जो तार है सभा चकित हो गई अरे प्रेमवद क्या सो गया है केश कंबली अत्वा होकर पराभूद जुग गया वादे पर वीणा सचमुच क्या है असाध है अब सब की मन में संदे आने लगा कि क्या हो गया इस तरह से क्यों प्रेमवद बैठा है आगे की जो पंक्तियां है पर उस स्पंदित सन्नाटे में मौन प्रेमवद साध रहा था वीणा नहीं स्वयम अपने को शोध रहा था सा घन्यवड तो ये जो सारी पंक्तियां है नीचे तक की भूल गया था केश कंबली राज सभा को तो ये जो पंक्तियां है इन में हम देखें कि प्रेमवद जुका हुआ है वीणा पर और सबको ऐसे लोग रहे है शायदा वो बजाएगा लेकिन वै आत्मे चिंदन कर रहा है अपने भीतर अपने आत्म अवलोकन कर रहा है आत्म मन्थन कर रहा है और वै जानता है कि उस विराट किरिटी तरू से बनी अभिमंत्रित यह वीणा इसे कोई भी वह व्यक्ति साद नहीं सकता जिसके मन में अभिमान हो कौन प्रियमवद है कि दंब कौन ऐसा व्यक्ति होगा जो अभिमान मन में लिये हुए इसे सादने की कोशिश करेगा कोई नहीं साद सकता एक वीणा नहीं है यह यह एक तपस्वी की जीवन भर की सादना है इसे सादना है अगर इसको हमें सादने का प्रयास भी करना है तो अपने मन को साफ करना होगा अभिमान रहित करना होगा तो इस तरह से केश कंबली प्रियमवद वीणा बजाने से पहले देश काल परिवेश राज सभा उसमें उपस्तित लोगों से निरपिक्ष हो उनको भूल केवल आत्म चिंतन और आत्म अन्वेशन में डूपा हुआ था तो यहां आगे हम देखते हैं कभी कह रहे हैं कंबल पर अभिमंत्रित एक अकेले पन में डूप गया था जिसमें शाक्षी के आगे था जीवित वही किरिटी तरू और किरिटी तरू की विराटता के बारे में फिर वही पंक्तियां और अन्वे नीरव एक अला प्रियमवद तो अब इन पंक्तियों को हम देख लेते हैं कि प्रियमबद रासवा को बोलकर अभिमंत्रित वीणा में खुद को डुबाओ देता है और प्रियमबद के लिए वीणा एक जीवित संसार की तरह है जिसका वे साक्षी है और साक्षे क्या है यह जीवित किरीटी तरू वैवीना उसी किरिटी तरू के अंश से बनी है और किरिटी तरू कैसा है उसके कंदों पर बादल उंगते है जिसके कानों में हिमगिरी अपना रहस से कहते है पूरी प्रक्रती परिवेश से शाक्षात कार तथा आत्मिय संबोधन ही प्रियमवद का नीरव एकालाप है आगे की जो पंक्तिय हैं उनमें प्रियमवद तरू से बात कर रहे हैं तरू को संबोधित करते वे उसका गुंगान कर रहे हैं उसकी विशालता के बारे में बता रहे हैं कि वे इतना प्राचीन है उसने ना जाने कितने हजारों पतिजड देखे हैं कितने वसंत देखे हैं और बरसातें देखी हैं कितने जुगनों ने उसकी आरती उतारी हैं ना जाने कितने भवरे उसके आजपास गुंजार करते हैं रातों को जिंगुरों ने बिना रुके बिना धके मंगल गान सुनाए हैं और सुबह शाम जिसकी डालें पक्षियों के समुहों के खेलने के कारण काम जाती थी वे इतना विशाल है इतना दीर्ग काय है उस किरीट तरू के बारे में उस किरीट तरू को वे कहते हैं कि तुम तो पूरे जहार खंड के अग्रज हो यहने सबसे बड़े हो पूरे वन प्रदेश के तात सखा गुरु आश्रय त्राता महच्छाय ओव्याकल मुकरित वंध्वनियों के वरंदगान के मूर्द रूप मैं तुझे सुनू देखू दियाओं अनिमेश इस्तब्द सैयत सैयत निर्वाग कहां सास पौँ मैं मतलब उसकी इतनी विशालता है वह इतना विराठ है उस उसको छेड़ने का उसको साधने का वे कैसे प्रयास करें क्योंकि उस वीणा में उस किरीटी तरू का अंच है तो उस वीणा के लिए ये कह रहे हैं उस किरीटी तरू का ध्यान करते वे जिस किरीटी तरू से ये बनी है तो वे कह रहे हैं कि इस वीणा को साधने का मैं कैसे साहसपाऊं यह संकोच उसे रोकता है और उसका ध्यान गोद में रखी वीणा पर जाता है तो वे कहता है कि वीणा मेरी गोद में रखी रखी रहे परन्तो हे तरू मतब पेड़ को सम्मोदित करते कि मैं तो तेरी गोद में बैठा हुआ आनंद से भरा हुआ बालक हूँ अपने आपको बालक कहता है क्योंकि बालक ना तो कलावंत है ना वो साधक होता है ना उसमें अंकार होता है और ना संकोच नडर तो वे कह रहा है तरू को तात कहते वे कहता है समर्पन भावर्पित करते वे कहता है कि हे थात तू ही मुझे संभाल मेरी रक्षा कर मुझे सुआवे उस्तित बना ताकि मैं तेरे तारों से जहंकार उत्पन कर सकूँ मैं कहता है ओतरू थात संभाल मुझे मेरी हर किलक पुलक में डूप जाए मैं सुनू गुनु विष्मे से भर आंकु तो यह कहे दाए कि जब तक तू ऐसा नहीं करेगा आगे बे कह रहा है कि जब तक तू ऐसा नहीं करेगा तेरे माध्यम से संगीगत वर निकाल का राज आग और उसकी शभा को संदूसwnoस नहीं कर पाओंगा मैं चाहता हूँ कि हम और तुम एक हो जाए हमारा हम एक दूसरे से अभी न हो जाए यदि ऐसा हो जाए तो मैं तेरी गोध में शिशु के समान मचलता किलकारी भड़ता मैं तुझे अपनी प्रसन्नता से बाल सुलब क्रणाओं से प्रमुदित पुलकित कर सकूँगा और दूसरी और मैं तेरी आत्मा के अंतरवानी सुनकर उसमें समिस्ट भावों और विचारों पर चिंतन्मन कर सकूँगा तेरे अनुभव को जान सकूँगा और उनसे सीख कर जीवन की समिक्षा करता रहूंगा वैं आगे केते तेरे अनुभव का एक एक अंतर स्वर तेरे दोलन की लोरी पर जूमो मैं तन्माए गातू तो वैं कहता है कि मैं चाहता हूं कि जैसे मा की गोद में या पालने पर लेटा हुआ बच्चा मा की मदुर लोरी सुनता हुआ प्रसन न होता है कानों में अम्रिच्चा गूलने के काण मीथी नीन्स होता है उसी प्रकार मैं भी तेरी स्वर लहरियों पर जूमूं हे विना तू गा, तू मीठी लोरियां सुना तेरी प्रत्येक लाय के अनुरूप तेरी लाय पर मेरी सांसे गिरें पुरें रीतें विश्रान्ती पाएं तो तेरी जो लाय है उसके उठने गिरने के साथ मेरी सांसे उठेंगे गिरेंगे तेरा संगीत सुनकर मैं पूर्ण विश्रान्ती का अनुभव करूँगा इसलिए मैं चाहता हूँ कि तुगा और मैं तेरी प्रत्येक लाय के साथ एक तान हो जाओं तो यहां वह किरीटी तरू की लकडी से बनी वीना पर जुका हुआ है और उसकी प्रती आत्मिता प्रकट करते हुए और समरपन का भाव अरपित करते हुए यह सारी बातें कह रहा है किरीटी तरू का दिहान करता है उसके प्रति अपने आपको पूरी दर समर्पित करता है और जब उसका दम आंकार दर्पसब नस्ट हो चुके वह जानता है कि जब तक ये दूशिद भाव उसके मन का तालापन नहीं मिट जाता तब तक परम सत्य को पाना असंभव है